जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने वाले हैं प्री Deled exam 2021 जो 29 अगस्त को सेकंड शिफ्ट में आयोजित हुआ था। उसमें दोस्तों हम model answer लेकर के आए हैं संभावित answer key अंग्रेजी सब्जेक्ट का। ठीक है, 10 अंकों के 10 प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और आपका कितना अंक इसमें आ रहा है उसको भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है अपने इंस्टा अकाउंट का, तो दोस्तों वहाँ पर जा करके दोस्तों मुझे फॉलो ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं। हमारा बी सेट, सेट आया हुआ था, तो बी सेट से हम इस क्वेश्चन को देखते हैं model answer. तो पहला इसमें से क्वेश्चन था दोस्तों इक्यानवे से लेकर के चौरानवे, अर्थात दोस्तों लगातार के चार क्वेश्चन जो है इस पैसेज से रिलेटेड है। तो हम पहले पैसेज को समझ लेते हैं कि इसमें क्या बोल रहा है। ठीक है, उस अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को बनाने में ज़्यादा आसानी होगी। तो इस पैसेज में दोस्तों पूरी तरीके से दो चीज़ों के बारे में इसमें बताया गया है। तो इसमें पहला जो है दोस्तों एक है डायनासोर के बारे में बताया गया है और दूसरा जो है दोस्तों इसमें जो है आपका टायरानोसोरस। ठीक है, तो इसमें जो दूसरा प्राणी है वो टायरानोसोरस है। आपको पता होगा डायनासोर के भी बहुत सारे प्रजातियां होती हैं। कोई जो है शाकाहारी होता है, कोई मांसाहारी होता है, कोई इसके उड़ने वाला डायनासोर होता है और कोई जो है जिसके मुंह से आग निकलने वाला डायनासोर होता है। तो आपने पता होगा। तो इसमें दो डायनासोर के बारे में बताया गया है। एक तो पहला सिंपल डायनासोर है और दूसरा जो है दोस्तों टायरानोसोरस है। ठीक है, तो इसी के अकॉर्डिंग पर ये प्रश्न पूछा गया है। तो पहला प्रश्न इसमें जो बताया गया है दोस्तों कि a dinosaurus would have to turn slowly taken a much has two seconds because it. तो दोस्तों वह जो है इसका अर्थ ये हुआ कि दोस्तों जो डायनासोर होता है वो स्लोली से टर्न क्यों होता है, तो मेन रीज़न उसका क्या है। ठीक है, मतलब उसका शरीर जो है वजन है भारी है, तो उसको मुड़ने में क्या होती है दोस्तों थोड़ी सी दिक्कत होती है अपने वजन के कारण। ठीक है, तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, इसके लिए जो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, option number C, would risk turning over. मतलब उसको मुड़ने में क्या होती है दिक्कत होती है, इस वजह से क्या होता है आ, इसके लिए क्या हो जाएगा option number C is correct answer हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, according to the passage which of the following has been wrong matched. मतलब जो रॉन्ग मैच हुआ है उसको हमको बताना है। ठीक है, तो पहला इसमें, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसमें चार दो मैच दिया हुआ है, उस अकॉर्डिंग नीचे ऑप्शन दिया है ए बी सी डी। तो पहला जो ऑप्शन है, पहला और दूसरा ये क्या हो जाएगा हमारे लिए सही हो जाएगा, क्योंकि जो हमारे लिए मैच जो करने के लिए इसमें दिया गया है पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट वो क्या दिया गया है, रॉन्ग दिया गया है।
अब भाई इसमें रॉन्ग किस तरीके से दिया गया है तो हम इसमें पहले समझ लेते हैं, तो हमको ये पता चल जाएगा। तो पहले इसमें जो बोल रहा है कि लेग जो मसल्स है ऑफ द डायनासोर्स, मतलब जो लेग मसल्स है दोस्तों उनका जो बात कही जा रही है उनका जो टॉप स्पीड है वो है दोस्तों 40 किलोमीटर। लेकिन अगर हम लोग पैसेज में अगर देखें दोस्तों तो इस पैसेज में दोस्तों 25 किलोमीटर बताया गया है, ठीक है। तो अगर इसमें 25 किलोमीटर बताया गया, इसमें 40 किलोमीटर बोल रहा है, तो क्या हो जाएगा, ये पूरी तरीके से गलत हो जाएगा और हमको रॉन्ग मैच तो को ही बताना है ना, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, पहला पॉइंट तो इसमें रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से इसमें दूसरा पॉइंट जो बोल रहा है दोस्तों वो computer modelling and biometrics calculation. तो दोस्तों कंप्यूटर द्वारा मॉड डायनासोर्स की मॉडलिंग एंड उसके बायोमेट्रिक्स कैलकुलेशन किया जाता है, क्यों किया जाता है, तो the pay of the Tyrannosaurus, तो दोस्तों इसमें पे ऑफ द टायरानोसोरस के रिलेटेड है तो क्या है, है क्या नहीं। तो इस पैसेज में दोस्तों जो टायरानोसोरस है उसकी स्पीड और गति को बताने के लिए ही इसमें जो है इस मेजरमेंट का प्रयोग किया जाता है। कौन सा मेजरमेंट, कंप्यूटर मेडिक जो मॉडलिंग है एंड बायोमेट्रिक्स कैलकुलेशन है, तो इस ये स्पीड को देखने के लिए होता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारे लिए इनकरेक्ट मैच हो जाएगा, अर्थात रॉन्ग मैच हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारे लिए ए, जिसमें से पहला और दूसरा क्या हो जाएगा, दोनों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है a synonyms of the word affected, ठीक है। तो इसमें जो शब्द है अफेक्टेड उसका साइनोनेम बताना है। साइनोनेम मतलब क्या होता है दोस्तों, समानार्थी शब्द। एंटोनेम्स मतलब क्या होता है, विरुद्धार्थी शब्द। तो यहाँ पर समानार्थी शब्द हमको बताना है अफेक्टेड मतलब। अफेक्टेड मतलब दोस्तों ना किसी ना किसी रूप में क्या है वो दोस्तों आ, कहा जाए तो आ, पीड़ादायक, मतलब पीड़ादायक मतलब क्या होगा, अफेक्टेड मतलब उसमें किस चीज़ की क्या है, कमी है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, इसके लिए साइनोनेम क्या हो जाएगा, चैलेंज, ठीक है। मतलब कोई भी चीज़ क्या होता है, अफेक्टेड होता है तो वो क्या होता है उस व्यक्ति के लिए चैलेंज पूर्ण होता है, मतलब क्या होता है, चुनौतीपूर्ण होता है, या फिर क्या होता है वंचित, उस चीज़ से क्या होता है वंचित अगर कहे तो ये हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इज़ क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं next question, which of the following in correct. तो जो पैसेज है दोस्तों उसमें करेक्ट वर्ड इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, उसमें से हमको बताना है। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जो, तो इसके लिए दोस्तों राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो है सॉरी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जिसमें क्या हो जाएगा लुक स्पीड एंड गिल जो है, ठीक है। तो एगिलिटी, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इज क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखते हैं next question, when I finished blanks this letter I will come and help you. तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा राइटिंग, ठीक है। तो क्या हो जाएगा राइटिंग, तो option number C is a correct answer, क्योंकि दोस्तों इसमें टू राइट जो है हो सकता था, ठीक है, क्योंकि अगर ये दोनों के दोनों क्या है दोस्तों नॉन फाइनाइट के अंतर्गत आते हैं, तो ये इसका राइट आंसर हो सकता था। लेकिन इसके लिए दोस्तों जो आ, अगर सिर्फ राइटिंग की बात करें तो वो क्या होता है, एक जीरंट प्रकार का वर्ड है। तो ये क्या हो जाएगा, option number C is a correct answer. ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यूअर्स क्लेवर। ठीक है, तो ये एक प्रकार का क्या है, क्वेश्चन टैग है। तो क्वेश्चन टैग से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया हुआ है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अरेंट यू, तो क्या हो जाएगा, अरेंट यू, तो option number D is a क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है we have only blanks minutes to spare. तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पास जो है दोस्तों आपको लिटिल भी आ सक, आ, कहा जाए तो लिटिल जो है दोस्तों सबसे पहले तो ये क्या होता है, एक प्रकार का अनकाउंटेबल है, उसी तरीके से अ लिटिल भी अनकाउंटेबल है। और चूंकि जो हमारे पास जो मिनट वर्ड है वो क्या है, एक प्रकार का काउंटेबल है, तो हमारे लिए लिटिल तो नहीं होगा और अ लिटिल भी नहीं होगा। तो बचा हमारे पास क्या, फ्यू और अ फ्यू। और चूंकि फ्यू भी हो सकता है और अ फ्यू हो जा हो सकता है, दोनों के दोनों हो सकते हैं, पर इसमें से फ्यू जो है दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा और अ फ्यू क्यों नहीं होगा इसके लिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए ओनली शब्द लिखा हुआ है, तो ओनली शब्द लिखा हुआ है इस वजह से हम इसमें अ फ्यू नहीं लगाएंगे, क्योंकि इसमें ए पहले से दिया है और यहाँ पास ओनली पहले से दिया हुआ है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं next question, which of the following words in is correctly spelling, मतलब जिस स्पेलिंग का हमको सही है वर्ड उसको हमको क्या करना है दोस्तों, अब बताना है। तो इसमें हमको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों सिकैनरी। तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, सिकैनरी मतलब क्या हो जाएगा, option number B is the correct answer. देखिए देखिए C H I C A N E R Y, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, झूठा आरोप लगाना या फिर झूठा आरोप सिद्ध कर देना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इज क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। देखते हैं next question, an area of the land that has a particular type of appearance is a, वो ऐसा क्षेत्र जहां पास पूरी तरीके से क्षेत्र को घेर कर रखा गया है उसको क्या कहलाता है, वो कहलाता है दोस्तों आपका लैंड स्पेस। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इज़ क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। जैसे मैंने इस क्षेत्र को क्या कर दिया, घेर करके रखा है, तो ये क्या कहलाएगा दोस्तों, आपका लैंडस्केप कहलाएगा। लेकिन पर्टिकुलर एक जगह को मैं प्रोवाइड करूं, यहाँ पर जैसे ओ है तो ओ को मैं यहाँ पर आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, तो यह क्या कहलाएगा, लैंडमार्क कहलाएगा। ठीक है, तो प्रश्न के अकॉर्डिंग दोस्तों ये वन वर्ड है, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, हमको बताना है कि जो पर्टिकुलर जगह घेरा जाता है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है लैंड स्पेस। ठीक है, तो an area of land the that has a particular type of appearance is a landscape हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं next question, I love to listen to my fellow passenger. ठीक है, I hearts old soldier I justed from his attitude and ideas. ठीक है, तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसको समझने से पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमें ये समझना होगा।
तो हम दोस्तों कोई भी चीज़ से हम देखते हैं, है ना, उसमें क्या होता है, हम उस पर मतलब क्या हो जाएगा उसमें से कहा जाए तो रिज़ल्ट हम निकाल लेते हैं कि वह व्यक्ति किस तरीके का होगा या फिर उसके अभावों को, मतलब उसके कितना लेवल का है वो व्यक्ति, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो किससे किससे देखते हैं, एटीट्यूड से देखते हैं और एटेरिया से देखते हैं। तो यहाँ पर हमको ये बताना है जो वर्ड है अटेरियर, तो इसका मतलब दोस्तों अटेरियस, तो इसका मतलब दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो पहला तो होता है दोस्तों एटीट्यूड और दूसरा दोस्तों उसका एटेरियस मतलब बोला जाए तो अगर हम इसको बोलेंगे तो ऊपरी भाग से, मतलब ऊपरी भाग से अगर देखेंगे दोस्तों तो उसका पहनावा या फिर वेशभूषा, ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, आउटफिट मतलब या फिर आउटलुक भी बोल सकते हैं। तो इसलिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब किसी भी चीज़, किसी भी व्यक्ति को हम लोग बाहरी चीज़ से किस तरीके से भांप सकते हैं, एटीट्यूड से और उसके वेशभूषा से। तो क्या हो जाएगा, option number B is the correct answer. तो इस तरीके से दोस्तों आपका कितना आंसर जो है करेक्ट हो रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइए, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है उसको ज़रूर पूछेगा। इसका Pdf जो है दोस्तों आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं, और जो दोस्तों नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है अपने इंस्टा अकाउंट का, तो वहाँ पास मुझे फॉलो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, और इसके अलावा अन्य जो model answer है मैं अपलोड कर दिया हूँ, आप उसको ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।